आज है तीन मार्च, बात करेंगे सबसे पहले डेली चार्ट पे। आप देख सकते हैं आज इतना शानदार ये कैंडल बना है, जहां पे पूरी दुनिया, पूरा भारत ये सोच रहा था कि मार्केट आज के दिन नीचे जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पूरी तरीके से यही दिख रहा है, सपोर्ट लेवल पे आ गया था, वहाँ से 300 के नीचे कामकाज कर रहा था। कल मार्केट ने आपको दिया था चालीस हज़ार तीन सौ नवासी का, लगभग इस नाइन पे आपको मिला था क्लोज। लेकिन मार्केट ने सबको हैरान कर दिया, लगभग 300 पॉइंट सबसे पहले गैप अप ओपन होके। उससे ज़्यादा बड़ा हैरान किया यह मार्केट आज सीधा इकतालीस हज़ार साढ़े तीन सौ तक भी पहुंच गया था। अब बात यह है कि ये कैसे हो गया, तो देखिए सबसे पहले पहली बात बता दूं, ऐसे ट्रेड आपको कम से कम पचास साठ सत्तर ट्रेड होने में के बाद एक ऐसा ट्रेड दिखता है जो बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में अपने आप को ट्रेड करता है। मतलब ये हुआ कि आपको हमेशा तैयार रहना होता है कि आप तैयार का मतलब है आपको न्यूट्रल रहना है। मार्केट जिस तरफ जाएगा आपको उस तरफ आपको जाना पड़ेगा, आप अपने मनमानी नहीं कर सकते हैं, भले आप कितना भी एक दिन पहले विश्लेषण कर लीजिए, जैसा मार्केट खुलेगा जिस तरीके से वो जा रहा है आपको वैसा बर्ताव करना होगा। आज का बर्ताव कैसे हुआ, कैसा करना था और कल क्या करना पड़ेगा, इसको हम देख लेते हैं अब हमारे दूसरे पाँच मिनट के चार्ट पे। तो देखिए पाँच मिनट से बेहतर ये होगा मैं आपको पंद्रह मिनट के चार्ट पे इस चीज़ को दिखाऊं तो आप ज़्यादा उसको अच्छे से समझ पाएंगे। मार्केट आज शुरू हुआ तो देखिए इस चीज़ को मैं आपको थोड़ा सा आ, बड़ा करके दिखाता हूँ। आपको क्या दिख रहा है, मार्केट जहाँ से शुरू हो रहा है किसी ने भी अपने प्रीवियस जो कैंडल है उसको नीचे नहीं लेके जा रहा है, हर कैंडल उससे ऊपर ही जा रहा है, ऊपर बनते जा रहा है। मतलब मार्केट स्ट्रेट अवे आज बहुत ज़्यादा स्ट्रेट अवे सीधा ऊपर गया, कहीं पे भी कोई रुकावट नहीं है। पंद्रह मिनट के कैंडल में देखिए एक भी रेड कैंडल नहीं है। इसका मतलब मार्केट आज इतना अच्छा मूव किया जो शायद एक बात मैं आपको और बताता हूँ, आज है ना नाइन ट्वेंटी का स्ट्रैटेजी बिल्कुल काम किया है। वैसे नाइन ट्वेंटी का स्ट्रैटेजी ना बीस दिन में, अगर दिन में महीने में बाईस ट्रेड होते हैं ना, तो बाईस ट्रेड में कम से कम आप ये मान के चलिए सत्रह से अठारह ट्रेड तो आपको नाइन ट्वेंटी का मिल ही जाएगा। ये बात तो तय है पक्का, उनमें से आज एक था। तो बहुत समय होता है ना हम डरते हैं खरीदने के लिए कि बाय खरीदे या मतलब सी खरीदे, पुट खरीदे, क्या खरीदे, अगर कुछ गड़बड़ हो गया तो। लेकिन आपको मैं सच बताता हूँ कि नाइन ट्वेंटी का स्ट्रेटजी कभी फेल नहीं होता है। हाँ, दो चार दिन में शायद आपको मिलेगा नहीं महीने भर में, लेकिन आपको सोलह से सत्रह दिन तो मिल ही जाएगा नाइन ट्वेंटी का, और इससे आप कुछ ना कुछ तो कमा ही लेंगे।
अब आगे बढ़ते हैं। तो देखिए इसमें देखने लायक क्या था, पिछले क्लोज से इसने कैसा आपको दिया है। तो पिछले क्लोज से यहाँ पे मार्केट ने शुरुआत में जो 750 का जो एक रेंज था वहाँ पे आके मार्केट ने थोड़ा सा नीचे आया और वहाँ से फिर ब्रेकआउट दिया। तो हमें जैसे ही ये आज मार्केट खुला तो पहले हमने यही देखा कि साढ़े सात सौ के पास जाके अगर वहाँ से, ध्यान दीजिए मैं जो बोल रहा हूँ, अगर वहाँ से मार्केट नीचे आता तो बेशक हम वहाँ पर पी का कॉल लेते हैं, मतलब पी का हम ऑप्शन ले लेते हैं सेलिंग का। लेकिन हमने यही देखा है कि यहाँ पे साढ़े सात सौ के रेंज को एकदम वहाँ से बिल्कुल कुछ ना समझ के ब्रेकआउट दे दिया। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ब्रेकआउट मिलता है तो आपको फिर वैसे समय पे क्या करना चाहिए होता है। तो कल का हमारा मार्केट कैसा हो सकता है इस बारे में थोड़ा सा हम अभी जानकारी ले लेते हैं। कल आपको दोनों तरफ से तैयार रहना पड़ेगा। मतलब कल आप अगर मार्केट गैप डाउन अगर खुलता है, ध्यान से सुनिए, कल अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है और इस रेंज पे आता है, इस रेंज पे अभी अगला जो रेजिस्टेंस है ना, मैं आपको सीधा बता देता हूँ 500 का, मतलब 41,500 का अगला रेजिस्टेंस है। अगर मार्केट कल गैप अप खुलता है, मान लीजिए साढ़े तीन सौ से 500 के रेंज में, आप मैं मैं दोबारा आपसे कह रहा हूँ, चार इकतालीस हज़ार पाँच सौ और इकतालीस हज़ार तीन सौ इस दरमियान अगर मार्केट खुलता है तो आप जल्दबाजी मत कीजिए तुरंत ट्रेड लेने में, जब तक इस रेंज को मार्केट फिर से यहाँ से ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन ना दे। मतलब जब तक इकतालीस हज़ार पाँच सौ के लेवल को मार्केट क्रॉस ना करे, ऊपर की ओर ना जाए, और जब तक मार्केट इकतालीस हज़ार तीन सौ के नीचे ना आए, आप इनमें से ट्रेड मत लीजिए। मार्केट इन बीच में अगर खुलता है, क्योंकि वहाँ से मार्केट थोड़ी देर पाँच दस मिनट थोड़ा सा वहाँ पे बिताएगा और उसके बाद 500 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, इस बात को आप ध्यान में रखिए। आप 500 पे, पाँच सौ पे जाने के बाद तुरंत आप सी मत ले लीजिएगा। आप सोचेंगे कि 500 पे आ गया या सी लेते, हो सकता है कि मार्केट 500 से वापस नीचे आ जाए, तो आपको इन सब बातों का ध्यान रखना है। और 300 के अगर नीचे चला आता है आपको कल पी लेना है, और अगर कल 500 के ऊपर चला जाता है फिर आप एकदम खुला मैदान है, वहाँ से आसानी से आप सी ले सकते हैं, आप वहाँ से कॉल ले सकते हैं, आपका फ़ायदा उसमें 100% होने वाला है। तो मुझे उम्मीद है आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।